जांसी जिले के सिप्री बाजार थाना च्छेत्र में अंदर से बंदिक मकान में अधियर की सड़ी गली लाश मिली सूचना पर पहुची पुलिस ने दर्वाजा खुलवा कर शब को कबजे मिलिया इसके बाद उसकी शिनाक्त कर घटना का कारण जानने का प्रियास किया जा रहा है जांसी जिले के सिप्री बाजार थाना अंतर गर्तास कंपाउंड में रहने वाले स्थाने छेत्रवासियों ने पुलिस को सूचित किया कि महले में स्थित अंदर से बंद एक मकान में बद बुआ रही है सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुची और दर्वाजा खुलवाया दर्वाजा खुलने पर अंदर जाकर देखा तो एक वैक्ती की सड़ी गली लाश पड़ी थी पुलिस ने शफ को कम्रे से बहार निकाल कर कबजे मिली कर शिनाक कराई पुलिस के अनुसार में तक की शिनाक तुट्ते भतीजे निखिल वर्मा निमासी खुशी पुराने लगभग 40 वर्शी नंत किशोर के रूप ने की निखिल के अनुसार में तक उसका चाचा था और यहां मकान में अकीला रहता था उसके चाचा शराफीने के आदी थे चार-पांच दिन से उनकी कोई सूचना नहीं मिल रही थी उनकी मौत कैसे हुई ये इस पर्च नहीं हो सका है फिलाल पुलिस ने शर्फ को कबजे में लेकर पोस्माटन के लिए भेज़ दिया है